नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागते और नज़र डालते हैं आज की प्रमुक खबरों पर मधुरा में हिंसा, SP, SHO समेट 21 की मौत उतरवदेश के मधुरा के जवारबाग में हुई हिंसा में पुलिस अधिक्षक और एक थानय अध्यक्ष समेट 21 लोगों की मृत्यू हो वेई आगरा मंडल के आयुकत प्रदीब भटनागर ने बताया की जवारबाग को कबजाधारियों से मुक्त करा दिया गया है इस घटना में SP मुकूल द्विवेदी और फरह थाने के थानय अध्यक्ष संतोश यादो उपद्रवियों की गोली लगने से शहीद हो गये इस घटना में 19 कबजाधारियों की भी मुरुत्ती हो गई प्रशासन का दावा है कि उनमें से कुछ नकसली भी थे उन्हेंने बताया कि घटना की मजिस्ट्रेट जाच के आदेश दे दिये गये हैं राज़े के अपर पुलस महानी देशक दंजी चौधरी ने बताया कि तलाशी के दोरान जवारबाग से बड़ी संक्या में हतियार और कुछ विस्वोटक भी बरामाद हुआ है केजरिवाल वोले जंग के कंधे पर बंदूग रखकर चलाते हैं मोदी प्रदान मंतरी नरेन मोदी और उपराज़पाल नजीब जंग पर ताजा हमला करते हुए मुख्यमंतरी अर्वीन केजरिवाल ने कहा कि मोदी जी उपराज़पाल के कंधे पर बंदूग रखकर चलाते हैं दिली सरकार की एप अधारित प्रीमियम बस सिवा पर भरष्टाचार निरोष शाखा की जाश शुरू होने के बाद केजरिवाल ने ये हमला पूला दिली विदान सभा में विपक्ष नेता विजेंद्र गुप्ता ने आरोप लगाया था कि केजरिवाल सरकार यहां बस सिवा गुरुग्राम की एक निजी बस कंपनी को फाइदा पहुचाने के लिए चलाना चाहती है यह बस सिवा वुद्वार से शुरू की जानी थी कि दू जंग ने यह करकर इस पर रोक लगा थी कि बस सिवा शुरू करने से पहले इसकी अनुमती नहीं ली गई केजरिवाल ने ट्विट कर कहा कि उपराज जपाल और मोधी सरकार ने दिली सरकार के कामकास में आकरमक रूप से अडचने शुरू कर दी है सभी फाइलों पर अड़ंगा लगाया जा रहा है लशकर हकाने के खिलाफ कारवाई नहीं कर रहा पाकिस्तान अमेरिका ने कहा कि पाकिस्तान के कबायली इलाके में न सिर्फ आतंगवादियों की पनागार अब भी बने हुए है बलकि घनी आबादी वाले इलाकों में आतंगवादी सर्याम चंदा एकत्र कर रहा है उसने आरोप लगाया कि पाकिस्तान लशकरे तैयबा और हक्कानी नेट्वरक जैसे आतंगी संगठों की खिलाफ कारवाई नहीं कर रहा अमेरिकी विदेश विभाग ने आतंगवास संबदित अपनी एक वार्षिक रिपोर्ट में कहा कि पाकिस्तान आधारिच संगठन भारत और अफगानिस्तान के भीतर निरंतर आतंग की हमले कर रहा है आधारिच संगठन निरंतर पाकिस्तान में रेलिया कर रहा है और चंदा एकतरित कर रहा है